देश की राजधानी दिल्ली इस वक्त एक बड़े जलसंकट का सामना कर रही है जहाँ एक तरफ भीशन गर्मी से लोगों का हाल बेहाल है तो वहीं दूसरी ओर दिल्ली के कुछ इलाकों में लोगों को पीने के लिए पानी तक नसीब नहीं हो रहा कई लाकों में लोगों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है तो वहीं लोगों तक टैंकरों के माध्यम से पानी पहुचाया जा रहा है लेकिन तपती दिल्ली में इस जलसंकट से लोग बेहत परिशान है तपति दिल्ली में पेजल संकट भी परिशानी की वज़ा बना हुआ है बाहरी दिल्ली में तड़के चार बजे की सप्लाई ने लोगों की दिन चर्या ही बिगाड दी है पूरी रात पानी की इंतिजार में कट रही है वहीं टैंकर पर निर्भर बड़ी आबादी को भी पानी नसीब नहीं हो रहा है वहीं दिल्ली सरकार ने भी यमुना की जलिस्तर में आई गिरावर को देखते वे सकती बरतनी शुरू कर दी है पानी बचानी की अपील करने के साथ पेजल बरबाद करने वालों पर सरकार ने 2000 रुपे का जुर्माना लगा दिया है वहीं दिल्ली की जनता ने बात करते वे पानी को लेकर हो रही अपनी परिशानी से जूज रहे है पानी के ले जाते हैं फिर कुछ होता ही नहीं है पानी खरीद के लाते हैं नहीं तो कहीं से देखते हैं पीने और खाना वनानी का नहीं करते हैं पानी और भी चाहिए डबल टकर कम चाहिए यहां पर सिंदस होता नहीं है कम चार-पास अजार अबादी हैं आपर पानी पूरनी पाता सबको एक गारी पानी मिलता है यहां पर किसी के होता है किसी के नहीं होता है तो सरकार से बोला अपने कम सुन भाई यह ने करता है पानी बिनों लोग तरह जाता है कि मुल लेने पड़ता है बहुती समस्या जी एक टेंकर आता है और यह यह अतना बराब बस्ती है इस बस्ती एक टेंकर से क्या होने वला इसमें नहीर वजराम भी पौनी जाता है और पौनी बैता भी है ब्यूरो रिपोर्ट इंडिया पब्लिक खबर फिलाल कले इस खबर में बस इतना ही देश हो दुनिया की ऐसी तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारी यूट्यूब चैनलों को सब्सक्राइब करें और बने रिए इंडिया पब्लिक खबर के साथ कराओ मँव दुमम पब्लिक खबरों को सब्सके एसे खबरों को सब्सक्राइब दो कि सब्सक्तों के से अफ耗 कूप़ रिए झाल झाल